वेलकम बच्चों, हम पढ़ रहे हैं Abhyas Karya Pustika Ganit kaksha 8 इकाई 12 बैंकिंग। पहला प्रश्न है, निम्नलिखित कथनों में सही पे सही और गलत पे गलत का चयन कीजिए। भारत में अल्पवयस्क को खाता खोलने का अधिकार नहीं है, तो ये गलत है बच्चों। सावधि जमा में ब्याज दर बचत खाते की अपेक्षा अधिक होती है, ये सही है। चालू खाते पर बैंक जमा धनराशि पर ब्याज नहीं देता, बिल्कुल सही है। खाते में न्यूनतम धनराशि न रखने पर भी जमाकर्ता चेकबुक प्राप्त कर सकता है, ये गलत है बच्चों। बैंक ड्राफ्ट निर्गत करने वाली शाखा स्थानांतरित होने वाली धनराशि पर नियमानुसार कुछ कमीशन लेती है, बिल्कुल सही है। किसी बैंक की प्रत्येक शाखा आईएफएस कोड अलग-अलग होता है, बिल्कुल सही है। वाहन चेक पर खातेदार का हस्ताक्षर होना आवश्यक नहीं है, गलत है बच्चों। बैंक में खाता खोलने के लिए आधार कार्ड एक आवश्यक दस्तावेज है, बिल्कुल सही है। आरबीआई को बैंकों का बैंक कहते हैं, बिल्कुल सही है। नेक्स्ट हमसे कह रहा है कि भारतीय रुपए के पृष्ठ भाग पर पंद्रह भाषाओं में पंद्रह भारतीय भाषाओं में उस नोट का मूल्य लिखा रहता है, बिल्कुल सही है। फिर कह रहा है एक रुपए के नोट पर वित्त सचिव के हस्ताक्षर होते हैं, बिल्कुल सही है। यूपीआई का प्रयोग करने से आपको अपने बैंक का नाम, खाता संख्या, आईएफएससी जैसी जानकारी अवश्य देनी पड़ती है, ये गलत है बच्चों, इतनी जानकारी हमें नहीं देनी पड़ती है। दैनिक ब्याज की गणना के लिए वर्ष की संख्या एक बटा तीन सौ पैंसठ लेते हैं, बिल्कुल सही है। प्रत्येक भारतीय रुपए पर भारतीय रिजर्व बैंक के गवर्नर के हस्ताक्षर होते हैं, ये गलत है बच्चों। भारत में वरिष्ठ नागरिकों को सावधि जमा पर अधिक ब्याज दर मिलती है, बिल्कुल सही है। नेक्स्ट है, किसी भी चेक के बाएं कोने पर दो तिरछी समांतर रेखाएं खींचने पर वह चेक रेखांकित चेक में परिवर्तित हो जाता है, बिल्कुल सही है बच्चों, क्रॉस चेक भी इसको बोलते हैं। नेक्स्ट कह रहा है बैंक निश्चित ब्याज दर पर गृह ऋण, शिक्षा ऋण उपलब्ध कराते हैं, सही है। भारतीय जीवन बीमा निगम द्वारा धन का आहरण और वितरण संभव नहीं है, ये बिल्कुल सही है बच्चों, क्योंकि बीम एलआईसी द्वारा धन का आहरण और वितरण नहीं होता है। एटीएम कार्ड की सुविधा लेने पर बैंक कुछ निश्चित धनराशि प्रति वर्ष सुविधा शुल्क के रूप में लेता है, बिल्कुल सही है बच्चों। बैंक मूल्यवान वस्तुओं और आभूषणों, महत्वपूर्ण दस्तावेजों को रखने के लिए लॉकर की सुविधा देते हैं, बिल्कुल सही है बच्चों, देते हैं। आंध्रा बैंक व कारपोरेशन बैंक का विलयन यूनियन बैंक ऑफ इंडिया में हुआ है, बिल्कुल सही है। बारह दिसंबर 2018 शक्तिकांत दास ने भारत के 25वें रिजर्व बैंक के गवर्नर के रूप में कार्यभार संभाला, ये भी सही है बच्चों। वर्तमान में भारत में राष्ट्रीयकृत बैंकों की संख्या पंद्रह है, ये गलत है, बल्कि बारह है बच्चों। इलाहाबाद बैंक एक अप्रैल 2020 से इंडियन बैंक में परिवर्तित हो गया, बिल्कुल सही है। भारत का सबसे पुराना राष्ट्रीयकृत बैंक पंजाब नेशनल बैंक है, ये गलत है बच्चों।
नेक्स्ट कह रहा है कि निम्नलिखित शब्दों के संक्षिप्त रूप का विस्तारित रूप लिखिए। RBI Reserve Bank of India, UPI Unified Payments Interface, ATM automated teller machine, DD demand draft, IFSC Indian Financial System Code, BHIM Bharat Interface for Money, Bharat Interface for Money. Next हमारा NPCI National Payments Corporation of India, MICR Magnetic Ink Character Recognition, OTP one time password, SMS short message service, LIC India Life Insurance Corporation of India. Next क्या रहा है कि मिलान कीजिए। तो देखिए दो हजार रुपए की नोट पर मंगलयान का चित्र है, पांच सौ रुपए की नोट पर लाल किले का चित्र है, दो सौ रुपए पर सांची के स्तूप का चित्र है, सौ रुपए पर रानी की वाव का चित्र है, पचास रुपए पर हम्पी का चित्र है बच्चों नोट पर। उसके बाद है बीस रुपए, बीस रुपए पर आपका जो है एलोरा की गुफाओं का चित्र है बच्चों। उसके बाद है दस रुपए, दस रुपए की नोट पर सूर्य मंदिर कोणार्क का चित्र बना हुआ है बच्चों। फिर है पांच रुपए, पांच रुपए पे खेत जोतता किसान है, और दो रुपए पर राष्ट्रीय पशु बाघ का चित्र बना हुआ है। यह बहुत इंपॉर्टेंट है बच्चों, एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से भी बहुत इंपॉर्टेंट है। आगे देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है मोहन सोहन रोहन क्रमशः चार हजार तीन सौ तेरह, पांच हजार दो सौ अस्सी और दस हजार आठ सौ चौहत्तर रुपए बैंक में जमा करने हैं। नीचे दी गई जमा पर्ची पर उनके द्वारा जमा की जाने वाली धनराशि को जमा पर्ची के विवरण पर लिखिए। तो यहाँ पर मैंने लिख दिया है बस्ती एक एक चौबीस और उसके बाद यहाँ पे टिक लगा दिया हमने कि हमारा सेविंग बैंक है। और उसके बाद हमने ऐसे देखिए one two three four five six seven eight nine zero, यहाँ पर भी हमने भर दिया खाता संख्या, यहाँ पर नाम भर देंगे मोहन। उसके बाद देखिए यहाँ पर हमने भर दिया है धनराशि अंकों में, फिर यहाँ पर शब्दों में चार हजार तीन सौ तेरह, उसी तरह यहाँ भी चार हजार तीन सौ तेरह, फिर यहाँ भी चार हजार तीन सौ तेरह। यहाँ पर हमने जो है अपना मोबाइल फोन नंबर भी ऐसे ही डाल दिया बच्चों, कोई भी, और उसके बाद यहाँ पर सिग्नेचर होगा मोहन का। इस तरह से हमको चेक पे जमा पर्ची को भरना होता है। नेक्स्ट देखिए बच्चों, नेक्स्ट हमारा जो है सोहन को भरना था, तो सेम चीज है, यहाँ पे हमने पहले शहर का नाम भरा, बैंकिंग चेक टेक की डेट भरा, उसके बाद खाता संख्या भरेंगे, उसके बाद सोहन का नाम भर दिया हमने, उसके बाद रुपए को जो है हम पहले अंकों में फिर शब्दों में, यहाँ भी शब्दों में और अंकों में भरेंगे, यहाँ मोबाइल नंबर भरेंगे और यहाँ पे साइन कर देंगे।
सेम इसी तरह हमने फिर रोहन का भी भरा हुआ है। रोहन को दस हजार आठ सौ चौहत्तर रुपए मात्र जमा करने थे, तो यहाँ भी हमने भर दिया, वहां भी भर दिया और यहाँ पे रोहन का साइन कर दिया। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट कह रहा है कि पूनम और सोनम को अपने विद्यालय के फीस और अन्य खर्चों के लिए रुपए निकालने बैंक जाती हैं। उन्हें क्रमशः पांच हजार एक सौ और दो हजार आठ सौ रुपए की आवश्यकता है। नीचे दिए गए बैंक आहरण फॉर्म को आहरित की जाने वाली धनराशि भरिए। तो देखिए पूनम को निकालना है बच्चों, तो पहले हम पूनम का देख लेंगे। तो पूनम का यहाँ पे पहले नाम भरेंगे, उसके बाद यहाँ डेट भरेंगे, उसके बाद यहाँ हमने खाता संख्या भरेंगे। यहाँ पर हमने भर दिया अंकों में पैसे को पांच हजार एक सौ, यहाँ शब्दों में पांच हजार एक सौ रुपए मात्र। यहाँ पे हम अपना क्या नाम है भरेंगे मोबाइल नंबर, और उसके बाद यहाँ पे पूनम का साइन होगा और ये हमारा आहरण फॉर्म कंप्लीट हो गया। नेक्स्ट वाला जो हमें भरना था बच्चों वो सोनम के लिए भरना था, तो यहाँ पे हम सोनम का नाम भरेंगे, डेट भरेंगे, खाता संख्या भरेंगे, अमाउंट भरेंगे दो हजार आठ सौ, दो हजार आठ सौ रुपए मात्र। यहाँ पर मोबाइल नंबर भरेंगे और यहाँ पे सोनम का साइन होगा और ये हमारा आहरण फॉर्म कंप्लीट हो गया। नेक्स्ट कह रहा है कि राजू को अपने कमरे का किराया रुपए दो हजार प्रति माह है मकान मालिक को देना है, किंतु अचानक स्वास्थ्य खराब होने के कारण वह बैंक जाने में असमर्थ है। उसे अपने दैनिक खर्चों हेतु एक हजार रुपए की और आवश्यकता है, तो वह अपने मित्र राकेश से उक्त धनराशि निकालने का अनुरोध करता है। उसे अपने मित्र को किस प्रकार का चेक देना होगा ताकि वह धन को आहरित कर सके, नीचे दिए गए प्रारूप पर भरकर दर्शाइए। तो देखिए बच्चों पहले हमने डेट भर देंगे यहाँ पे एक एक दो हजार चौबीस, यहाँ अपने दोस्त का नाम भरेंगे राकेश, और यहाँ पे तीन हजार रुपए मात्र, यहाँ पे भी हम अंकों में भरेंगे। यहाँ हमें अपना खाता संख्या भरना है, अगर प्रिंटेड आता है तो नहीं भरना है, और यहाँ पर राजू अपना साइन करके दे देगा। ठीक है, यहाँ पे हमें देना रेखांकित चेक नहीं देना है कैश निकालने के लिए। फिर प्रश्न संख्या सात, रोहित को अपनी व अपनी बहन के कॉलेज की फीस जमा करनी है जो कि सत्ताईस हजार एक सौ तिरपन रुपए है। रोहित के पिता को अचानक शहर से बाहर जाना पड़ता है। उन्होंने रोहित को उक्त धनराशि का चेक दिया जिससे वह समय से कॉलेज की फीस जमा कर दे। सुरक्षा को दृष्टिगत रखते हुए उन्होंने रोहित को किस प्रकार का चेक दिया गया होगा, नीचे दिए गए प्रारूप चेक पर दर्शाइए। तो देखिए उन्होंने रेखांकित चेक दिया होगा, तो यहाँ पे उन्होंने रेखांकित करके एन सी ओ लिख दिया, यहाँ पे डेट डाल दिया होगा, कॉलेज का नाम डाल दिया होगा, यहाँ पर सत्ताईस हजार एक सौ तिरपन रुपए मात्र लिख दिए होंगे, यहाँ अंकों में भर दिया होगा, यहाँ खाता संख्या भरा होगा और यहाँ पर पिताजी ने अपने हस्ताक्षर किए होंगे। नेक्स्ट देखिए प्रश्न संख्या आठ, एक व्यक्ति को भारतीय जीवन बीमा निगम में अपनी वार्षिक किस्त जमा करनी है। समय अभाव के कारण वह अपने अधीनस्थ को रुपए तीन हजार एक सौ तेईस का चेक जमा करने के लिए देता है। अपनी धनराशि की सुरक्षा हेतु उसे किस प्रकार चेक देना चाहिए, नीचे दिए गए प्रारूप चेक पर दर्शाइए। तो बच्चों उसे भी जो है वो क्रॉस चेक देना चाहिए, तो यहाँ पर उसने भी क्रॉस कर दिया, डेट डाल दिया, एल आई सी का नाम डाल देंगे, तीस हजार रुपए एक सौ तेईस रुपए मात्र, यहाँ पर अंकों में भर देंगे, यहाँ खाता संख्या और यहाँ पर व्यक्ति अपना साइन कर देगा।
उसके बाद हमसे कह रहा है कि एटीएम से दो हजार रुपए की धनराशि आहरित करने का फ्लो चार्ट या प्रवाह चित्र बनाइए। तो सबसे पहले हम बनाएंगे स्टार्ट सर्कुलर बॉक्स में, उसके बाद से तिरछे बॉक्स में इंसर्ट एटीएम कार्ड, उसके बाद select your language, select withdraw money, select saving, उसके बाद से enter pin number, enter the amount, collect your cash and last में एंड। नेक्स्ट कह रहा है कि किसी व्यक्ति की पासबुक का एक पृष्ठ नीचे अंकित है। देखिए एक एक दो हजार बाईस को अग्रनीत और यहाँ पे आहरित धनराशि, यहाँ जमा की गई धनराशि, यहाँ खाते में शेष, तो उसकी कितनी है पंद्रह हजार। सात एक बाईस को उसने नगद क्या किया, जमा पच्चीस दो हजार पांच सौ हो गया सत्रह हजार पांच सौ। फिर तीस एक दो हजार बाईस को उसने नगद जमा किया पांच हजार, हो गए बाईस हजार पांच सौ। फिर सात दो दो हजार बाईस को चेक द्वारा उसने सात हजार निकाल लिए, बचे पंद्रह हजार पांच सौ। फिर उसने अट्ठाईस दो दो हजार बाईस को नगद जमा किए एक हजार पांच सौ, हो गए सत्रह हजार। फिर पांच तीन दो हजार बाईस को चेक द्वारा उसने निकाला एक हजार, बचे सोलह हजार। फिर उसने सत्रह तीन दो हजार बाईस को नगद एटीएम के द्वारा निकाले एक हजार, अब बचे उसके खाता में पंद्रह हजार। कह रहा है इकतीस तीन दो हजार बाईस को व्यक्ति के खाते में कितनी धनराशि ब्याज के रूप में अंकित होगी यदि वार्षिक ब्याज की दर चार प्रतिशत है। तो देखिए पहले हमें निकालना पड़ेगा कि उसके कितने दिन कितने दिन के लिए कितने रुपए उसके खाते में रहे। तो ध्यान देंगे एक एक बाईस से छह एक बाईस तक पंद्रह हजार रुपए रहे छह दिन के लिए, टोटल हो गए हमारे नब्बे हजार। सात एक बाईस से उनतीस एक बाईस तक सत्रह हजार पांच सौ रहे, तेईस दिन के लिए हो गया चार लाख दो हजार पांच सौ। फिर ये हो गया हमारा तीस एक बाईस से छह दो बाईस तक बाईस हजार पांच सौ गुणे आठ, ये हो गया हमारा एक लाख अस्सी हजार। फिर सात दो बाईस से सत्ताईस दो बाईस तक पंद्रह हजार पांच सौ इक्कीस दिन के लिए हो गया तीन लाख पंद्रह हजार पांच सौ। अट्ठाईस दो बाईस से चार तीन बाईस तक सत्रह हजार पांच दिन के लिए हो गया हमारा पचासी हजार। फिर पांच तीन बाईस से सोलह तीन बाईस तक सोलह हजार बारह दिन के लिए एक लाख बानवे हजार। सत्रह तीन बाईस से इकतीस तीन बाईस तक पंद्रह हजार पंद्रह दिन के लिए हो गया दो लाख पच्चीस हजार। टोटल रुपए कितने हो गए बच्चों? टोटल रुपए हमारे हो जाएंगे चौदह लाख नब्बे हजार। तो चार प्रतिशत की दर है और टी कितना है एक बटा तीन सौ पैंसठ वर्ष, क्योंकि दैनिक ब्याज है तो ब्याज हो जाएगा हमारा चौदह लाख नब्बे हजार गुणे चार गुणे एक बटा तीन सौ पैंसठ बटे सौ, तो तीन सौ पैंसठ नीचे आ जाएगा बच्चों। हल करेंगे आज रुपए एक सौ तिरसठ दशमलव दो नौ आ जाएगा हमारा। तो इतनी धनराशि ब्याज के रूप में अंकित होगी। ठीक है बच्चों, इस तरह से बैंक जो है वो ऑटोमेटिक कैलकुलेशन करता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन भी सेम है बच्चों, तो इसको अब हम पूरा पढ़ेंगे नहीं, इसको डायरेक्ट हम सॉल्व करेंगे, आप इसको पढ़ लीजिएगा। राधा की पढ़ाई विश्वविद्यालय में समाप्त हो चुकी है, वो अपना विश्वविद्यालय का खाता बंद करना चाहती है। यदि वो इकतीस सात दो हजार इक्कीस को अपना खाता बंद कराती है तो उसे कितनी धनराशि ब्याज के रूप में प्राप्त होगी? उसके पासबुक का आखिरी पृष्ठ निम्नलिखित है। तो देखिए यहाँ पर दिया है, कुछ उसने निकाला हुआ है और कुछ उसने जमा किया हुआ है और इतने इतने टाइम के लिए इतने इतने रुपए यहाँ पर थे। तो ब्याज की दर कितनी थी? चार प्रतिशत वार्षिक। ब्याज की दर कितनी थी? चार प्रतिशत वार्षिक है। तो अब हम इसके आधार पर इसको सॉल्व करेंगे बच्चों। देखिए इसको भी मैंने सॉल्व किया तो आप देखेंगे एक चार इक्कीस से चार चार इक्कीस तक इक्कीस हजार सात सौ गुणे चार, ये हो जाएगा छियासी हजार आठ सौ। पांच चार इक्कीस से नौ चार इक्कीस तक हो जाएगा इक्कीस एक सौ बीस गुणे पांच यानी एक लाख पांच हजार छह सौ। दस चार इक्कीस से तीस चार इक्कीस सत्रह हजार छह सौ बीस गुणे इक्कीस हो जाएगा हमारा तीन लाख सत्तर हजार बीस। एक पांच इक्कीस से चौदह पांच इक्कीस पैसे हैं बच्चों बेट देखिए सत्ताईस हजार छह सौ बीस गुणे चौदह दिन, तो ये हो जाएगा हमारा तीन लाख छियासी हजार छह सौ अस्सी। पंद्रह पांच इक्कीस से सत्ताईस पांच इक्कीस तक बाईस हजार छह सौ बीस रुपए सोलह दिन के लिए तीन लाख इकसठ हजार नौ सौ बीस। अट्ठाईस पांच इक्कीस से इकतीस पांच इक्कीस तक पच्चीस हजार दो सौ गुणे चार हो जाएगा हमारा एक लाख आठ सौ। एक छह इक्कीस से नौ सात इक्कीस तक पैंतीस हजार दो सौ गुणे थर्टी नाइन हो जाएगा हमारा तेरह लाख बहत्तर हजार आठ सौ। उसके बाद दस सात इक्कीस से इकतीस सात इक्कीस तक इक्कीस तक बीस हजार दो सौ गुणे इक्कीस, ये हो जाएगा हमारा चार लाख चौबीस हजार दो सौ। कुल हो जाएगा बच्चों बत्तीस लाख आठ हजार आठ सौ बीस। तो ब्याज कितना हो जाएगा बत्तीस लाख आठ हजार आठ सौ बीस गुणे चार गुणे एक बटा तीन सौ पैंसठ, तो तीन सौ पैंसठ नीचे आ जाएगा बटा सौ। तो ये हो जाएगा हमारा, हल करेंगे तीन सौ इक्यावन दशमलव छह पांच रुपए, इतने रुपए उसे ब्याज के रूप में मिलेंगे। नेक्स्ट हमसे कह रहा है बच्चों दिए गए राष्ट्रीयकृत बैंकों के लोगों के नाम का उनके साथ सही मिलान करिए। तो ये बच्चों ये एसबीआई का है, तो देखिए एसबीआई यहाँ लिखा हुआ है, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया, मुख्यालय मुंबई, स्थापना वर्ष एक जुलाई उन्नीस सौ पचपन। दूसरा है देखिए ये बीओआई, ये जी पे लिखा हुआ है तो जी हमारा देखिए अगले यहाँ पे है बैंक ऑफ इंडिया, मुख्यालय मुंबई, स्थापना वर्ष सात सितंबर उन्नीस सौ छह। नेक्स्ट जो हमारा है सीबीआई, ये आई पे है, तो देखिए पीछे है बच्चों, यहाँ पे है। तो ये हमारा चिन्ह था सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया, मुख्यालय मुंबई, स्थापना वर्ष 21 दिसंबर 1911। तो ये सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया का है। फिर नेक्स्ट हम देखेंगे ये है सीबी, ये एल पे है हमारा, तो देखिए एल पे कौन सा है?
देखिए ये है केनरा बैंक, मुख्यालय बेंगलुरु, स्थापना वर्ष 1 जुलाई 1906। ये दो पेज में है बच्चों, इसलिए इस तरह से मुझे लिखना पड़ गया, तो हम इसको यहाँ पे करेक्टली मिला नहीं पाएंगे। ये है पंजाब नेशनल बैंक, ये हमारा एच पे है, तो देखिए ये, ये है, देखिए पंजाब नेशनल बैंक, मुख्यालय नई दिल्ली, स्थापना वर्ष 19 मई। देखिए ये हमारा बी ओ एम ई पे है, तो ये है बैंक ऑफ महाराष्ट्र का चिन्ह, मुख्यालय है पुणे, स्थापना वर्ष 16 सितंबर 1935। नेक्स्ट हमारा देखिए बच्चों, नेक्स्ट हमारा जो है ये है यूबीआई, ये बी पे है, यूनियन बैंक ऑफ इंडिया, तो ये देखिए यहाँ पे है यूनियन बैंक ऑफ इंडिया, मुख्यालय मुंबई, स्थापना वर्ष 11 नवंबर 1919। नेक्स्ट देखिए ये आईबी है, ए पे है, तो ये देखिए कहाँ पे है, ये यहाँ पे है हमारा इंडियन बैंक, मुख्यालय है चेन्नई, स्थापना वर्ष पंद्रह। उसके बाद देखते हैं बच्चों, उसके बाद देखिए ये हमारा आईओबी के पे है, ये है इंडियन ओवरसीज बैंक, मुख्यालय चेन्नई, स्थापना वर्ष 10 फरवरी उन्नीस सौ उनतालीस। उसके बाद ये हमारा बीओबी डी पे, तो इसको हम देखते हैं, ये होगा बैंक ऑफ बड़ौदा, तो देखिए ये है बैंक ऑफ बड़ौदा, मुख्यालय गुजरात, बड़ोदरा, स्थापना वर्ष 20 जुलाई 1908। उसके बाद देखिए ये है यूसीओ जे पे, तो ये है यूको बैंक, मुख्यालय है कोलकाता, स्थापना वर्ष 6 जनवरी 1943। ये जो है बच्चों हमारा लास्ट में ये पीएसबी है, ये एफ पे है, तो देखते हैं हम एफ पे कौन सा बैंक है हमारा। देखिए पंजाब एंड सिंध बैंक, मुख्यालय नई दिल्ली, स्थापना वर्ष 24 जून 1908। तो इस तरह से आप इसको नोट कर लेंगे बच्चों और मिला लेंगे। यहाँ पर हमारा बच्चों ये चैप्टर खत्म होता है। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में एक और चैप्टर के साथ। तब तक के लिए पढ़ते रहिए, आगे बढ़ते रहिए। बाय बाय बच्चों।